सन 1636 में विजापूर के महमत अदिल शाह और मुग्लों में बड़ी लड़ाई हुई कि कि किवेitar में ये सूबें nouveaux हुई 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 भापूर के लुक कि अ खर्ली ह हम अगज हुई कि कि थैव कर दो कि भुट कर दो अ ठाल कि प्रहन ठाल कि अ क्षबुर कर दो भुट कि mayı पूम readily से लुबूज एरे भाऊजो archa कि भार जग डिर टॹ एकार भारमे थनला ऩॉ catch कि जिते लुआ छ दूब से जुट पर मॉद थे लुट्स ह सव रहाए वारwind पाल अ उस लडाई में उगलों का परावो हुआ और उने रणांगें जोनके भागना पड़ा बाजी मुरार नाम के युद्धा का पराकरम अदिल शहा की नजरों में आया बाजी मुरार आपका युद्ध कोशल्य बहुत ही बढ़िया है मुगलों के विरुद्ध आप बहुत ही खूब लड़े आज से आप हमारे साथ रहेंगे और अदिल शाहा ने बाजी मुरार को उम्राव बहुमान का किताब बहाल किया बाजी मुरार अदिल शाही दरवार में जाने के बाद उनके पाच बेटों में से एक मुरार बाजी को सभी जिम्मेदारिया दी मुरार बाजी ने असंख्य लडाईयों को अपनी समशर से जीता था इसलिए दवलतराव चंदराव मोरे के वे विश्वासू सरदार बन गए थी कभी आचानक जावली के दवलतराव चंदराव मोरे की अकस्मत पृत्ति हो गई उन्हें पुत्र ना होने के कारण उनकी पत्नी को संकट महसूस होने लगा बोली अब हम क्या करें मोरे घरानी की इतनी दवलत को कौन संभालेगा कई विजाबूर के बाच्चा हम पर कबज़े न करी वे बहुत ही बेचन हो गई थी सहारे की तलाश में थी तबी उनके सामने एक नाम आता है शिवाजी भोसले शिवाजी भोसले शिवाजी भोसले हमारी मदद जरूर करेंगी हमें विश्वास है और उन्होंने सत्रपती शिवाजी महाराज को खट भेचकर अपनी पूरी स्थिती के बारे में जानकरी दी महाराज ने खट पड़ा और महाराज की वज़र से चंद्राव मोरे के पत्नी ने एक लड़के को अश्रे में लिया और उसे मोरों के गद्दी पर बिटाया उसका नाम था एश्वंत्राव चंद्राव मोरे 6-7 साल बीद गए पर आप स्थिती बदल गई मोरे चत्रपती शिवाजी महाराज से नपरत करने लगे उन्हें अदिल चाहा ज्यादा प्यारा लगने लगा वे महाराज को कुछ भी खट लिखने लगे महाराज जावली प्रांत के एश्वंत्राव चंद्राव मोरे को अदिल चाहा अपना लगने लगाए वे हमें उपेक्षा पूर्वक खट भेज रहे पंत अभी एश्वंत्राव मोरे को खट लिखो जावली खाली करून राजे नम हनून मोर्चेल दूर करून हाथ रुमाले बांधून भेटी सेने उकमाची चाकरी करने बदपहली केली तर मारले जाल पर मोरे भी कुछ कम नहीं थे उन्होंने महाराज को उतने ही उपेक्षा पूर्वन जवाव दिया दारू बोला मवजुद आ है काही खते घालून लील ते कासायास लीले थोर समरता है शब्दों से अब मोरे नहीं मानेंगे अब हमें जावली को अपने कबजे में करना है एश्वंत्राव चंद्राव मोरे बेवकूप है उसे जावली प्रान के कटिन जगाओं की और हजार स्वारों की नशा चड़ गई है पस जावली प्रान जल से जल स्वाराज जमेश शामिल होना चाहिए और महाराज खुद अपने साथ कुछ सैनिकों को लेकर निकल पड़े महाराज ने हमला बोल दिया मोरे इदर उदर भागने लगे वे भी पलडवार करने में लगे मोरे और उनके सिपाईयों को मराठों ने चारवावर से घेर रखा था हर भी मेरे तरह हमाने प्रहाप घ्चे बीक तबी मरा ढूंकिये संबाजी काउजी कोंडार करने इश्वंत्रा मोरे के खासकारबारी हन्मंत मोरे को मार दिया ये देखके तबी मोरे डर गए और जावडी हाद से निकल रही है ये देखकर एश्वंत्रा और चंद्रा मोरे डर गया और वहाँ से भाग गया तबी मोरों के फोज में एक पठावीर बड़ी ताकत से लड रहा था वे किसी को भी एक इंज भी आगे बड़ने नहीं दे रहा था उसकी बहतरीन समचेर और ताकत देखके महराज खुश हुए उस वीर का नाम था मुरारबाजी देशपांडे महराज ने मुरारबाजी को समझाया मुरारबाजी आप बहुत भाद्दूर हो परन्तु आप गलत जगर पर हो एक आर यह स्वराज्य का है देवधर्म का है एक वक्त स्वराज्य ने जावली प्रांद को आधार दिया था हमारी वज़े से एश्वंत्राव चंत्राव गाती पर बेटे परन्तु उन्हें दुश्मन पैरे लगने लगे और उन्होंने स्वराज जैसे गद्दा रिकी गद्दा की जरुत है तुम स्वराज्य में शामिल हो जाओ मुरारबाजी को सत्य समझ में आ गया और वो महराज के अश्रे में आ गया महराज ने मुरारबाजी को महतोपुर्ण पुरंदर किले की जिम्मेदरी दी और उसे किलेदार बनाया और एक वक्त के मोरे घराने के धरकरी अब स्वराज्य के किल्लेदार बन गए मुरारबाजी जैसे ही अनेक महाराथा योद्धाओं का इध्यास हमें पूरे विश्व घर में पहुंचाना है तो इस हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें उनको भी चत्रबदी शिवाजी महाराज का इध्यास करवसे देखने दे और मुरारमाजी का एध्यास आपको कैसा लगा हमें कमेंड में दरूर बताए जय भवाणी जय शिवराए करें दोस्तों करें